Hello everyone, welcome back to my channel MPPSC notes. आज इस वीडियो का टॉपिक है what is RBI. RBI क्या होता है, कैसे स्टैब्लिश हुआ था, कैसे बना था। इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगी RBI के बारे में। सो बिना कोई फर्दर डिले किए let's get into the video. RBI establish हुआ था फर्स्ट अप्रैल 1935 में। ये reserve bank of India act 1934 के तहत स्टैब्लिश हुआ था। ये हिल्टन यंग कमीशन 1926 और इसे the royal commission on India currency and financial भी कहते हैं, इसके रिकमेंडेशन के बेसिस पर बनाया गया था। RBI के जो फर्स्ट गवर्नर थे वो थे सर ऑसबॉर्न स्मिथ, जो कि 1935 से लेकर 1937 तक के कार्यकाल में रहे थे। उसके बाद जो पहले इंडियन गवर्नर थे RBI के वो थे सी डी देशमुख, जो कि 1943 से 1949 तक रहे थे। इसके अलावा मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट बताती हूँ कि जो मनमोहन सिंह है वो ओनली प्राइम मिनिस्टर हैं जो कि RBI के गवर्नर भी रह चुके हैं। इसके अलावा हम देख लेते हैं कि जो RBI का फर्स्ट हेडक्वार्टर था वो कोलकाता में था। इसके बाद 1937 में इसे मुंबई में शिफ्ट कर दिया गया था। RBI जब स्टैब्लिश हुआ था तब ये एक प्राइवेट एंटिटी की तरह स्टैब्लिश हुआ था, बट बाद में इसे गवर्नमेंट एंटिटी कर दिया गया था क्योंकि RBI को नेशनलाइज किया गया था एज अ सेंट्रल बैंक 1949 में। RBI का जो फाइनेंशियल ईयर होता है वो होता है फर्स्ट जुलाई से थर्टी जून तक। इसके अलावा RBI सिर्फ करेंसी को प्रिंट करने का काम करता है। जो कॉइन्स की मिंटिंग होती है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। RBI में जो फर्स्ट वुमेन थी जो कि डिप्टी गवर्नर बनी थी वो थी, उनका नाम था जेके उदेशी, जो कि 2003 में अपॉइंट हुई थी। इन सब के अलावा RBI एक मॉनेटरी म्यूजियम भी चलाता है जो कि मुंबई के हेडक्वार्टर के प्रीमाइसेस में है। RBI के affairs central board of government के द्वारा गवर्न किए जाते हैं और इस बोर्ड का अपॉइंटमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करती है। इनका जो टाइम पीरियड होता है काम करने का वो सिर्फ चार साल का होता है। RBI में ऑफिशियल डायरेक्टर्स और नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स होते हैं। ऑफिशियल डायरेक्टर्स जो कि फुल टाइम के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, इसमें एक गवर्नर और चार डिप्यूटी गवर्नर्स होते हैं मैक्सिमम। नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स जिसमें कि दस डायरेक्टर्स होते हैं जो कि डिफरेंट फील्ड से होते हैं और दो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं। चार और डायरेक्टर्स भी होते हैं जिन्हें चार अलग अलग लोकल बोर्ड से अपॉइंट किया जाता है, यानी कि मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और न्यू दिल्ली स्थित जो RBI के लोकल बोर्ड्स है वहाँ से एक एक डायरेक्टर अपॉइंट किया जाता है। ये था मेरा आज का वीडियो RBI के ऊपर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए and for more videos on MPPSC syllabus please subscribe my channel. Thank you.